अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी विषय का सबक पढ़ेंगे। आओ आयु बताना सीखो। अपने मित्र को उसकी वर्तमान आयु में अगले वर्ष की आयु जोड़ने के लिए कहें। सबसे पहले मित्र को अपनी वर्तमान आयु में अगले वर्ष की आयु जोड़ने के लिए कहें। उसे इस योगफल को पाँच से गुना करने के लिए कहें। जो योगफल आया जोड़ने के बाद उसे पाँच से गुना करेंगे। उसके बाद प्राप्त गुणफल, जो जवाब आया, जो गुणफल आया, उसमें अपने जन्म वर्ष का इकाई अंक जोड़ने के लिए कहें। प्राप्त गुणफल में जन्म वर्ष का इकाई अंक जोड़ना है। उसके बाद जो जवाब आया, प्राप्त योगफल जो आया, उसमें से पाँच घटा दें। प्राप्त योगफल में से पाँच घटा दें। पाँच घटाने के बाद जो संख्या प्राप्त होगी उसकी बाईं ओर के दो अंक तुम्हारे मित्र की आयु है। जो बाएं ओर के दो अंक होंगे जवाब में, वही तुम्हारे मित्र की आयु होगी। इस सूत्र को हम एक उदाहरण के ज़रिए समझते हैं। एक उदाहरण के ज़रिए समझेंगे। मान लो तुम्हारे मित्र की आयु दस वर्ष और जन्म वर्ष 2004 है, तो आयु कितनी है? दस वर्ष और जन्म वर्ष 2004। सबसे पहले क्या करेंगे, जो जन्म वर्ष है उसमें अगले वर्ष की आयु जमा करेंगे। जो वर्तमान आयु है, वर्तमान आयु क्या है? दस, और अगले वर्ष की आयु क्या होगी? ग्यारह। दोनों को क्या करेंगे? जमा करेंगे, दोनों का योग करेंगे। दोनों के योगफल क्या होगा? इक्कीस। योग करने के बाद में जो जवाब आया वो क्या होगा? इक्कीस। अब इक्कीस को पाँच से गुना करेंगे। पाँच से गुना करने के बाद में जवाब आएगा एक सौ पाँच। इक्कीस गुना पाँच, गुणफल क्या आया? एक सौ पाँच। प्राप्त गुणफल में जन्म वर्ष का इकाई अंक जोड़ेंगे। जन्म वर्ष का इकाई अंक क्या है? 2004 में का चार, इस जवाब आया 109। अब 109 में से पाँच घटा देंगे। 109 में से पाँच घटा देंगे। घटाने के बाद जो संख्या प्राप्त होगी वो होगी 104। अब 104 के बाईं ओर के दो अंक क्या है? 10, है ना। 104 की बाईं ओर के दो अंक अर्थात 10 वर्ष तुम्हारे मित्र की आयु होगी। इसी आधार पर अपने परिजनों, परिचितों, मित्रों, इन सबको आप उनकी आयु बताकर आश्चर्यचकित कर सकते हो, है ना। अब आप इसे प्रत्यक्ष करके देखो। अपने मित्रों की आयु पूछो, उनका जन्म वर्ष पूछो और आप इसे खुद प्रत्यक्ष करके देखो और जो जवाब आया मुझे बताओ। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।